दोस्तों, आज के हमारे इस video का टॉपिक है why coal and salt use in earthing. मतलब कि हमारे जो इलेक्ट्रिकल में अर्थिंग की जाती है उसके अंदर हम कोल, कोल का मतलब कोयला और salt का मतलब नमक का उपयोग क्यों करते हैं। दोस्तों यह क्वेश्चन इलेक्ट्रिकल के interview के अंदर भी काफी ज्यादा पूछा जाता है, तो दोस्तों ये video काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। और दोस्तों इस पॉइंट के अलावा इस video के अंदर मैं आपको अर्थिंग से जुड़ी और भी कई सारी जानकारी देने वाला हूँ जो कि इलेक्ट्रिकल के interview के अंदर काफी ज्यादा पूछी जाती है। पर सबसे पहले हम कोल एंड salt की बात कर लेते हैं। तो दोस्तों कोल को हम हिंदी के अंदर कोयला बोलते हैं और salt को हम नमक बोलते हैं। दोस्तों एक चीज़ ध्यान रखिएगा, हम जो अर्थिंग के अंदर कोल का जो उपयोग करते हैं उसको दोस्तों Charcoal भी बोला जाता है, क्योंकि दोस्तों हम जो अर्थिंग के अंदर कोयला का उपयोग करते हैं वो हमारा जो कोयला होता है वो हमारा लकड़ी से बना हुआ कोयला होता है और लकड़ी का जो कोयला होता है उसको हम Charcoal बोलते हैं। इसके अलावा हमारे अलग अलग तरीकों से कोयले बनाए जाते हैं, पर हम जो अर्थिंग के अंदर उपयोग में लेते हैं वो हमारी लकड़ी का कोयला लेते हैं, ये आपको ध्यान रखना चाहिए। इसके अलावा दोस्तों ये चीज़ भी आपको पता होनी चाहिए कि हम जो अर्थिंग के अंदर इन दोनों को डालते हैं इनकी मात्रा क्या होती है। मात्रा का मतलब मैं आपको ये पूछ रहा हूँ कि हम नमक को ज़्यादा डालते हैं या कोयले को ज़्यादा डालते हैं। तो दोस्तों हमेशा जो अर्थिंग के अंदर अनुपात रहता है कोयले का ज़्यादा रहता है। जैसे अगर हम कहीं पे पाँच के जी नमक का उपयोग कर रहे हैं तो वहाँ पे हमारा सात से आठ के जी कोयला डलता है। तो इस तरीके से इसका अनुपात चलता है। इसके अलावा दोस्तों आपको कुछ बातें और पता होनी चाहिए। एक तो ये पता होनी चाहिए कि आजकल जो हम अर्थिंग का उपयोग कर रहे हैं, हम पुराने समय में इस टाइप की अर्थिंग का उपयोग करते थे जिसके अंदर हम कई टाइप की करते थे, प्लेट हो गई, पाइप हो गई, इस टाइप की हम अर्थिंग करते थे और उसके अंदर हम कोयला और नमक को डाल दिया करते थे। पर दोस्तों आजकल हम जो मॉडर्न के टाइम में उपयोग में ले रहे हैं वो हम ले रहे हैं chemical Earthing. ये chemical Earthing क्या होती है इसके ऊपर मैं अलग से video बना दूंगा, फिर भी आपको ये पता होना चाहिए कि chemical Earthing की कहाँ पे जाती है। तो दोस्तों chemical Earthing अभी हर जगह नहीं की जाती, पर दोस्तों जहाँ पे हमारा पहाड़ी इलाका होता है या फिर जहाँ पे हमारी जमीन के अंदर पानी कम होता है वहाँ पे हम chemical Earthing का ही उपयोग करते हैं। इस अर्थिंग के अंदर हमारा लकड़ी कोयला नहीं होता है, इसके अंदर एक अलग ही टाइप का केमिकल होता है, इसके ऊपर हम अलग video के अंदर बात करेंगे। इसके अलावा दोस्तों कई लोगों के मन में ये भी क्वेश्चन रहता है कि जब हम अर्थिंग के लिए खड्डा कर देते हैं और उसके अंदर हम जब पाइप को डालते हैं तो पाइप डालने के बाद में पहले हम नमक डालते हैं या कोयला डालते हैं। दोस्तों क्या होता है, अगर हम इलेक्ट्रिकल के अंदर बात करें, इलेक्ट्रिकल की थ्योरी के अंदर, तो उसके अंदर बोला जाता है कि सबसे पहले salt डाला जाता है, नमक डाला जाता है, फिर उसके बाद में कोयला, फिर उसके बाद में नमक, फिर उसके बाद में कोयला, इस तरीके से लेयर बनाई जाती है। पर आजकल कई जगह किया जाता है कि हमारा नमक और कोयले को मिक्स करके डाल दिया जाता है, पर हमारे इलेक्ट्रिकल की थ्योरी के अनुसार पहले नमक, फिर कोयला, फिर नमक, फिर कोयला, इस तरीके की हमारी परत चढ़ाई जाती है। इसके अलावा दोस्तों छोटी सी बात ये भी ध्यान रखिए कि हम कॉपर का उपयोग करें, जीआई का उपयोग करें या फिर हमारे कास्ट आयरन का उपयोग करें, किस टाइप की हम अर्थिंग करें। क्योंकि हमारे अर्थिंग जब करते हैं, अर्थिंग का मतलब क्या होता है दोस्तों, अर्थिंग का मतलब सिर्फ इतना सा होता है कि हमने खड्डा किया और उस खड्डे के अंदर हमने कोई सी भी चीज़ डाल दी, कुछ भी डाल सकते हैं, जरूरी नहीं कि कॉपर, जीआई या फिर कार्बन डाले, हम कुछ भी डाल सकते हैं, पर वो ऐसी चीज़ होनी चाहिए जो हमारे करंट को कैरी करती हो। मतलब ये जो भी हमने चीज़ डाली इसमें से हमारा करंट आसानी से गुजर सके, वो चीज़ उपयोग करते हैं। तो हमारे जो मुख्यतः होते हैं और जो सस्ते मिल जाते हैं वो ये तीन चीज़ें होती है। तो दोस्तों इसके अंदर हमको कौन सा उपयोग करना चाहिए, तो दोस्तों हम तीनों में से कोई सा भी उपयोग कर सकते हैं, पर एक चीज़ का ध्यान रखिए कि अगर हम कॉपर का उपयोग करते हैं तो कॉपर के लिए हमको कम मोटाई का पाइप भी उपयोग में ले सकते हैं। जैसे जहाँ पे हमको अगर तीन एम एम कॉपर की जरूरत है, अगर हम वहाँ पे जीआई डालेंगे तो जीआई का पाइप हमारा मोटा होगा, जस्ट डबल हो जाएगा कॉपर से, वो छह एम एम का हो जाएगा। इसी प्रकार अगर हम कास्ट आयरन की बात करें तो कास्ट आयरन हमारा बारह एम एम का हो जाएगा। मतलब इनकी मोटाई हमको बढ़ानी पड़ती है, क्योंकि दोस्तों जो कॉपर होता है इस कॉपर की कंडक्टिविटी अच्छी होती है, ये करंट आसानी से फ्लो करा लेता है। इसलिए अगर हम कॉपर का उपयोग करेंगे तो कॉपर के लिए हम पतले पाइप का भी उपयोग कर सकते हैं।
इसके अलावा दोस्तों कास्ट आयरन क्या होता है, तो कास्ट आयरन होता है हमारा जो लोहा होता है उस लोहे को पिघाल दिया जाता है और फिर वापस से उसको एक शेप में दिया जाता है, वो हमारा कास्ट आयरन कहलाता है, ठीक है। इसके अलावा एक मित्र का हमारे ये भी कमेंट आया था कि हमारे जो अर्थिंग करते हैं उस अर्थिंग के अंदर जो पाइप करते हैं उस पाइप के अंदर हमारे छेद होते हैं, वो छेद किस लिए होते हैं? तो दोस्तों वो छेद जो होता है वो छेद का हमारे ऐसा जरूरी नहीं कि छेद में हमेशा हमेशा ही पानी डाला जाए। ऐसे दोस्तों हम एक टाइम टेबल के अनुसार उसमें पानी डालते रहते हैं, पर दोस्तों इस छेद का उपयोग उसी समय किया जाता है जब हमारी जो अर्थिंग होती है वो अर्थिंग हमारी वीक होने लग गई है। अर्थिंग वीक कैसे होती है, स्ट्रॉन्ग कैसे होती है, इसके ऊपर मैंने अलग वीडियो बना रखा है कि हमारे अर्थिंग का रेजिस्टेंस कितना होना चाहिए, उससे हमको पता चलता है हमारी अर्थिंग वीक हो चुकी है। तो हमारी जब अर्थिंग वीक होती है तब हम इसमें पानी डालते हैं और बाद में वो जो पानी होता है वो पानी इस खड्डों के माध्यम से हमारी ज़मीन के अंदर अच्छे से चले जाता है और हमारे कंडक्टिविटी वापस अच्छी बन के हमारे अर्थिंग गुड हो जाती है। तो इसलिए हम छेद वाले पाइप का उपयोग करते हैं और हमको यही करनी चाहिए। तो दोस्तों अब हम हमारे पॉइंट के ऊपर बात कर लेते हैं। अगर आपके और भी कोई भी क्वेश्चन है कि हमारे अर्थिंग का रेजिस्टेंस कितना होना चाहिए या फिर हमारी अर्थिंग कितने टाइप्स की होती है, तो इसके ऊपर दोस्तों मैंने ऑलरेडी हमारी जो वेबसाइट है उस वेबसाइट पे काफ़ी अच्छा खासा आर्टिकल लिख रखा है। तो एक बार आप हमारी वेबसाइट को जरूर विजिट कीजिए, इसका नाम है W W W dot engineering Dost dot com. तो अगर आप वो विजिट करोगे तो आपको वहाँ पर भी इलेक्ट्रिकल से जुड़ी काफ़ी अच्छी नॉलेज मिल जाएगी। तो दोस्तों अब हमारे मेन क्वेश्चन के ऊपर आ जाते हैं कि हम कोयले का उपयोग क्यों करते हैं और नमक का उपयोग क्यों करते हैं। अगर मैं यहाँ पे कोल बोल रहा हूँ तो कोल का मतलब वही है कि हम Charcoal की बात कर रहे हैं जो कि लकड़ी का कोयला होता है। तो दोस्तों सबसे पहले हम कोयले की बात कर रहे हैं कि कोयले का उपयोग क्यों किया जाता है। तो दोस्तों हमारा जो कोल होता है, जो Charcoal होता है, ये हमारा बनता किससे है, तो हमको ये पता होना चाहिए। ये हमारा बनता है दोस्तों कार्बन से। या आपने कार्बन वर्ड सुना हो या ना सुना हो, आपको बस इतना पता होना चाहिए कि ये जो कार्बन होता है, ये कार्बन हमारा एक काफ़ी अच्छा गुड कंडक्टर होता है। गुड कंडक्टर का मतलब इसमें हमारा जो करंट है वो करंट आसानी से फ्लो हो सकता है। तो कोयले का उपयोग हम अर्थिंग में इसी वजह से करते हैं क्योंकि ये काफ़ी अच्छा कंडक्टर है। ऐसा करने के कारण जब भी हमारा कभी कोई इलेक्ट्रिकल का फॉल्ट होता है और हमारे अर्थिंग के थ्रू करंट आता है तो वो करंट हमारा आसानी से पाइप के जरिए हमारे जमीन में ग्राउंड हो जाएगा। तो यहाँ पे हमको एक अच्छे खासे गुड कंडक्टर की जरूरत होती है, तो वो हमारा Charcoal पूरा कर देता है। तो आपको सिर्फ इतना सा ध्यान रखना है कि हमारा जो कोयला होता है वो कोयला मेड ऑफ कार्बन, मतलब वह कार्बन से बना हुआ होता है और कार्बन जो होता है वो काफ़ी अच्छा गुड कंडक्टर होता है। इसके अलावा दोस्तों अगर हम नमक की बात करें तो नमक के अंदर भी हमारी कंडक्टिविटी होती है, मतलब हमारा जो नमक का पानी होता है उस नमक के पानी में हमारा करंट फ्लो हो सकता है। इसके अलावा दोस्तों नमक का मेन जो काम होता है हमारे अर्थिंग के अंदर, वो नमक हमारा GI Plate और अर्थ मतलब जमीन के बीच में आपस में कंडक्टिविटी को बढ़ाता है, मतलब ये आपस में बढ़ाने की कोशिश करता है। दोस्तों आखिर में क्या होता है, जो नमक होता है ना, वो नमक सबसे पहली चीज तो नमक हमारा जो पानी होता है उस पानी को, जो हमारे जमीन के अंदर जो पानी है उस पानी को अपने अंदर अवशोषित कर लेता है और जो नमक होता है उस नमक के अंदर हमारा काफी ज्यादा पानी की मात्रा आ जाती है। जैसे हमारे नमक के आसपास जो जमीन है उसके अंदर जो पानी है उस पानी को हमारा नमक अवशोषित करेगा। ऐसा करने के बाद में हमारा वो नमक, वो पाइप और हमारा जमीन, इन दोनों के बीच में आपस में कंडक्टिविटी बनाने की कोशिश करता है। ऐसा करने से हमारी अर्थिंग है वो अर्थिंग और भी स्ट्रांग हो जाती है और उसका जो रेजिस्टेंस है वो रेजिस्टेंस और भी कम हो जाता है।
तो दोस्तों उम्मीद है कि अब आपके अर्थिंग से जुड़े कई सारे सवालों के जवाब मिल गए होंगे। दोस्तों इस video खत्म करने से पहले आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण सूचना है कि हमने एक वेबसाइट स्टार्ट करी है जिसका नाम है W W W dot engineering Dost dot com. दोस्तों इस वेबसाइट पे आपको काफ़ी अच्छे हिंदी में इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल से जुड़े आर्टिकल मिलेंगे। और दोस्तों आपको यहाँ पे जो भी आर्टिकल मिलेंगे वो इतने आसान शब्दों में होते हैं कि यहाँ पे कोई आठ या दसवीं क्लास के लड़के भी जाके इनको पढ़ते हैं वो भी अच्छे से इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल को समझ जाएंगे। तो दोस्तों एक बार आप हमारी वेबसाइट से जरूर जुड़िए, इसके लिए आप गूगल पे जाकर सर्च मार सकते हो इंजीनियरिंग दोस्त। और दोस्तों आपको वेबसाइट कैसी लगी प्लीज़ वहाँ पे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझे जरूर बताइएगा। दोस्तों आपको आज का यह video कैसा लगा इस video को लाइक करके जरूर बताएं। अगर आपको कोई भी सवाल इस video के प्रति या फिर इलेक्ट्रिकल से जुड़ा है तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। इलेक्ट्रिकल के वीडियो अगर आप हिंदी में देखना पसंद करते हैं आज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।